युद्ध की खराप स्थती को देखते हुए भारती दूतावास को किया गया है शिफ्ट युद्ध प्रभावित युक्रेन में भारती दूतावास को अस्थाई रूप से पडोसी देश पोलेंड शिफ्ट कर दिया गया भारत की ओर से कहा गया है कि यह फैसला देश में बिगर्टी सुरक्षा स्थती को देखते हुए लिया गया है भारत ने कहा युक्रेन में तेजी से बिगर्टी सुरक्षा स्थती देश के पश्चमी हिस्सों में हमलों को देखते हुए यह फैसला लिया गया है कि युक्रेन में भार्टिय रुतावास को पोलेंड में अस्थाई रूप से शिफ्ट किया जाएगा प्रधान मंतिर नेंद्र मोदी द्वारा भायत की सुरक्षा तैयारियों और युक्रेन में चल रहे संघर्ष की समीक्षा के लिए एक उच्चिस तर्य बैठक की अध्धक्षता के तुरंत बाद या फैसला लिया गया है सरकार ने एक बयान में कहा कि पियम मोदी को युक्रेन में ताज़ा घटनाओं के बारे में जानकारी दी गई जसमें ऑपरेशन गंगा जो की युक्रेन से भारतिय नागरिकों को निकालने के लिए शुरू किया गया ऑपरेशन है भी शामिल था